मेरी शादी हुई पिछले दिनों मैं मेरी पत्नी को गुमा निकले ले गया माउंट अबू तो संसेट पॉइंट पर जाते जाते हैं मैंने उससे एक सवाल पूछा मैंने का एक बात बता अगर मैं मर गया तो किसके साथ रहेगी अच्छा बोले नहीं नहीं शादी हुई उट से पूछले बोले में मर गई तो आप किसके साथ होगे मैं का मेरा विचार भी तेरी चोटी बेन के साथ है ये वोई तालियां बजा रहे जिनके विचार मुझसे बहुत मिलते हैं एक बर एक सादी समारो चल रहा दो पंडित बेठे हुए पहले पंडित ने मंतोचार शुर चोरो घी चोरो स्वाहा दूसरा पंडित बोला ओंकाई में चोरूंकाई में चोरूंकाई में चोरूंकाई में चोरूंस्वाहा पहला पंडित बोला उत्तम मा से पुर्ण मा से करवा में चोर ले करवा में चोर ले स्वाहा दूसरा पंडित बोला ओं भरभवात स्वाह चो आदा किलो गी चुराकर दुलन के पेरों के पास में रख दिया ओट में छुपाकर अब इस पूरे द्रश्य को एक प्राकृतिक पत्रकार नायन नावण माता प्राकृतिक पत्रकार उसने देख लिया तो उसने अपना रागात्म अगबार निकाला पहला पंडित बोला ये कौन बोली बोले ये नायों की कल्याणी का की सेटिंग शुरू आनन्द आप पूरा लेते हो पर तालिया थोड़ी कम बजाते हो बैश एक बार दोनों हाथ उपर उठा के तालिय बजा के बताओ पार्थ को करें आप अच्छे तर तुन रहे हो वावावावावाव मैं एक परोड़ी आप तक पहुंचाता हूँ क्या चाहता ये देश ये मेरा दिल चाहता है जितने लोग बेठे हैं अगर आपको लगे कि मेरे दिल की बात आपके दिल की बात है और ऐसा होना चाहिए तो फिर मैं आपका समर्थन देखना चाहता हूँ ये देश क्या चाहता है हमारे सेनिकों से कि अपनी सेना का मनोबल क्यों तोड रहे हो पल-पल वो रोज रोज घुस आते अब हो जाने दो हल चल उनसे कह दो नहीं दबे किसी के दबाने से बस ढूंड ढूंड कर मारे किसी बहाने से अपनी सेना का मनोबल ये हाथ बांद कर उनका अपमान करते हो भाशन में ही उनका सम्मान करते हो सैनिक की जिन्दगी से हम सब की जिन्दगी है उन पर जो शक करता है वो भी तो आतंकी है उन पर जो शक करता है वो भी तो आतंकी है जाने कितने सो गए हैं हमको जगाने में अब हम भी पीछे ना हो फर्ज निभाने में अपनी सेना का मनोगा